Hey friends, welcome to HighBPTV, जो अब बन चुका है super pop culture. So finally मेरे कॉमिक कॉन का सफर पूरा हुआ। I know comic con तो खत्म संडे को ही हो गया था, पर वहां ना तो एडिटिंग का टाइम मिला और ना ही जगह। पर अब जब मैं घर वापस आ चुका हूं तो मैं आपको अपना एक्सपीरियंस स्टार्ट से एंड तक विथ डिटेल बताऊंगा, जो थोड़े मिक्स थे। और ऐसा मिक्स एक्सपीरियंस क्यों था, वही सारी चीजें आपको आज के इस वीडियो में देखने मिलेगा दोस्तों। तो शुरू करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। तो मैं हूं आपका होस्ट प्रणय और आप देख रहे हैं super pop culture.
सो, अगर मैं डे वन से बताना शुरू करूं तो वहां मैं फ्राइडे को एंटर किया और सिंस मेरे पास सुपर फैन पास था तो मुझे ये बड़ा सा बॉक्स भी मिला जिसमें टी शर्ट, मास्क, पोस्टर जैसे और भी काफी सारे आइटम्स थे। बाय the way इसका अनबॉक्सिंग मैं ऑलरेडी कर चुका हूं, जिसे आप इस वीडियो के बाद देख सकते हैं। देन कॉमिक कॉन में एंटर करते ही हाई फाइव के साथ वेलकम हुआ। देन सिक्योरिटी चेक, जहां टिकट के साथ आपको ऐसे जो बैंड दिए थे उसे अंदर जाते वक्त पहनना पड़ता है। अंदर जाते ही शानदार एंट्रेंस और बड़े बड़े स्टॉल्स देखने मिलते हैं, जिन सबको देखकर तुरंत आपको स्टेटस अपडेट या एज ए क्रिएटर लाइव आने का मन करेगा ही। मगर प्रॉब्लम यहीं से शुरू हो गया था भाई, लाइव स्ट्रीमिंग या फिर स्टेटस अपडेट करने के लिए तो नेट ही गायब था। थोड़े देर के लिए तो हमने समझा कि क्राउड के कारण ऐसा हो रहा है, बट बाद में समझ में आया कि ये कॉमिक कॉन वालों के ही करतूत थी, ताकि वो अपना वाईफाई सेल कर सकें, जिसके चार्जेस थे ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड रुपीज। अब ये चार्ज एक दिन का था या तीन दिन का, ये तो मैं पता करने भी नहीं गया, क्योंकि मेरा तो डिसीजन क्लियर था, दैट इज नो, बिकॉज इतने में तो मैं छह महीने फाइव जी यूज कर लूं। अब बीइंग अ स्मॉल क्रिएटर मैं तो नहीं ले पाया, पर बड़े क्रिएटर्स को तो मजबूरी में लेना पड़ा, या मे बी उनकी भी कुछ सेटिंग रही होगी। बट ओवरऑल इस मामले में ऑर्गेनाइजर पूरी तरीके से लूट मोड पे था। वैसे नॉट ओनली क्रिएटर्स और दूसरे कोई इन्फ्लुएंसर, बल्कि इवन जो घूमने आए थे उन्हें भी काफी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा। भाई कुछ पसंद आ जाए और खरीदने का मन करे तो उसके लिए आपके पास कैश ही होना चाहिए, क्योंकि पेटीएम, गूगल पे ये सब तो बिल्कुल दम ही तोड़ चुके थे। सो ओवरऑल नेट का इशू वहां इतना बड़ा इशू बन चुका था कि चाहे कोई भी हो, हर कोई इससे फ्रस्ट्रेट हो ही रहा था। अब यहीं से मुझे man of culture का वो पॉइंट याद आ गया जिसके ऊपर कुछ वाद विवाद टाइप का हो गया था। अब उनका जाना या ना जाना उनका पर्सनल चॉइस था और इसके ऊपर मैं कुछ भी नहीं बोलूंगा, but yes they were right कि आप कॉमिक कॉन में एक ही दिन अच्छे से एंजॉय कर सकते हो, उसके बाद तो विदाउट इंटरनेट आपको ड्यूटी टाइप का ही फील होने लगेगा। इनफैक्ट मेरे पास पूरे तीन दिन का पास होने के बावजूद मैं दो ही दिन अटेंड कर पाया, तीसरे दिन तो मुझे जाने का मन ही नहीं किया। सो एज ए क्रिएटर मुझे लगा कि उनका डिसीजन सही था। वैसे कॉमिक कॉन में एज ए गेस्ट तो नहीं, जिनके ऊपर काफी सारे रिस्ट्रिक्शंस रहते हैं, पर मुझे लग रहा था कि उन्हें पर्सनली तो आना चाहिए था, जस्ट लाइक सुपर सुपर के अमन भाई आए थे। क्योंकि कॉमिक कॉन के इन कॉन्स के बाद अब अगर इनके कुछ प्रोज की बात करूं तो यस, इस इवेंट ने मौका दिया जिससे मैं भी काफी लोगों से एक ही समय में मिल पाया, चाहे वो नए पब्लिशर्स हों या फिर पुराने, आर्टिस्ट हो या फिर फेसबुक के comics फ्रेंड, पॉप कल्चर के दूसरे यूट्यूबर्स हो या फिर इवन मेरे सब्सक्राइबर्स, सबसे मिलना अपने आप में एक जबरदस्त एक्सपीरियंस था। वैसे ना केवल मिलना बल्कि सबसे डिटेल में काफी सारी बातें करने का मौका मिला। रवि जी ने इंडस्ट्री की कुछ अच्छी बातें शेयर करी तो आशु गुप्ता ने भी आरसीएमजी की कुछ अपकमिंग comics और फिल्म एंड वेब सीरीज की बातें शेयर करी। साथ ही comics एनिमल के धीरेन भाई, सब कुछ सिंह और द ड्राइंग हाउस के सौम्य मोहन भाई से भी काफी लंबी चौड़ी बातें हुई और साथ ही थोड़े बहुत वीडियो भी बना लिए। तडम गैडू जैसे आर्टिस्ट ने भी अपना एक्सपीरियंस शेयर किया तो राज comics के भी सारे लेजेंड से मिलने और उनसे बातें करने का मौका मिला। वहीं दिलीप चौबे जी ने भी अपने बिल्कुल नए यूनिवर्स को अनवेल किया और काफी डिटेल में समझाया। वैसे ये सारे फुटेजेस मैं आप लोगों के साथ विथ वॉइस जल्द ही शेयर करते जाऊंगा दोस्तों। तो ओवरऑल मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर एक्सपेंसिव टिकट और नेटवर्क का इशू हटा दिया जाए तो ये वाकई में ऐसा फील देता है कि आप एक्चुअल में superheroes की दुनिया में पहुंच चुके हो। बट यस अगेन तीन दिन शायद थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है जस्ट इन केस अगर आप इंडिविजुअल घूमने जा रहे हैं तो, बिकॉज अंदर के सारे स्टॉल में घूमने से लेकर इवेंट अटेंड करना आप तीन या चार घंटे में आराम से कर सकते हो। खैर वैसे कुछ खट्टी और मीठी यादों के साथ comic con delhi का सफर खत्म हुआ, जो ढेर सारे नए दोस्त भी दिलाए और कुछ यादगार पल भी। वैसे जिन लोगों से दिल्ली कॉमिक कॉन मिस हो गया था वो चाहे तो मुंबई कॉमिक कॉन में जाकर एक्सपीरियंस ले सकते हैं, बट जो इश्यूज बताया है वहां उसके सॉल्व होने का एक्सपेक्टेशन मत रखना, क्योंकि जो बैंगलोर कॉमिक कॉन में भी गए थे उन्होंने भी अपना सेम एक्सपीरियंस शेयर किया था। बट आई रियली होप कि कॉमिक कॉन भी थोड़ा और सपोर्टिव हो जाए ताकि इंडिया में भी इसकी पॉपुलैरिटी और ज्यादा बढ़े और ये मेगा इवेंट हर किसी के पहुंच में रहे, न केवल एलाइट क्लास के लोगों तक जो तीन दिन के लिए पांच हजार का वाईफाई परचेज कर सकता है। सो आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, मिलते हैं जल्द ही कॉमिक कॉन के और भी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए tata bye bye and take care.